तो चार दिवसीय छठ के त्योहार का आज दूसरा दिन है। आज शाम व्रती खरना का त्योहार मनाएँगी। दिल्ली में छठ को लेकर राजनीति तेज हो चुकी है। एक तरफ केजरीवाल सरकार छठ घाट को लेकर बड़ा दावा कर रही है, तो वहीं विपक्षी बीजेपी इन दावों को लेकर दिल्ली सरकार की पोल खोलने में जुटे हुए हैं। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने बताया है कि दिल्ली सरकार ने यहां 800 घाट तैयार किए हैं, जिससे कि लोग छठ पूजा के दौरान सूर्य को अर्घ दे सके। वहीं यमुना का जल गंदा होने की खबरों के बीच बीजेपी ने दिल्ली सरकार पर हमला बोला। दिल्ली सरकार की तैयारियों को लेकर उप मुख्यमंत्री ने कहा है कि 2015 छठ पूजा के लिए केवल 80 घाट हुआ करते थे और वे आम लोगों के लिए नहीं बल्कि भाजपा और कांग्रेस शासित कार्यकर्ताओं की समितियों द्वारा चलाए जाते थे। हालाँकि आम आदमी पार्टी के सत्ता में आने के बाद हमने तय किया कि लोग मोहल्ला स्तर पर सरकार की मदद से समितियां बना सकते हैं और घाट तैयार कर सकते हैं। इस बीच नहाय खाए के दिन एक नया विवाद सामने आया था। पहले दिन गंदे और जहरीले पानी में छठ व्रती महिलाओं की कालिंदी कुंज में यमुना किनारे डुबकी लगाती तस्वीरें और वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुई। विपक्षी बीजेपी नेता ने आपको बताते चलिए ऐसे हालातों के लिए आपको जिम्मेदार ठहराया। वहीं आपके नेताओं ने दावा किया है कि हरियाणा और यूपी की ओर से छोड़े गए अशोधित जल के कारण नदी में पानी पर झाग तैरता नजर आया। नदी में प्रदूषण का मामला सामने आने के बाद दिल्ली बीजेपी के पूर्व अध्यक्ष एवं सांसद मनोज तिवारी ने arvind kejriwal सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि यह छठ मनाने वाले पूर्वांचलियों के साथ धोखा है। उत्तर पूर्व दिल्ली के सांसद मनोज तिवारी ने हाईकोर्ट से इस मामले का स्वतः संज्ञान लेने की भी अपील की और दिल्ली सरकार की जिम्मेदारी तय करने की मांग की।